जी ने ढील किया गुंडों को।
हाँ, गुंडों को ढील किया, गुंडों को ढील किया, लेकिन मच्छर गुंडा नहीं हो जा रहे हैं।
मच्छर गुंडा मतलब छोटे गुंडा,
मच्छर गुंडा देश के जो गांव के होते हैं वो साले नहीं जा रहे भोसड़ी वाले।
इस समय हम मौजूद हैं, ये शेरजहांपुर गांव है, यहाँ पे आप देख लीजिए ये चौराहा है, कुछ लोग हमारे पीछे अगल बगल मौजूद हैं। इनसे हम सवाल करेंगे कि आखिर ये 2022 में किसकी सरकार बनाने जा रहे हैं। जी भाई साहब बोलिए।
योगी।
योगी। चाचा जी आप बताइए।
जय भीम, जय भारत।
जय भीम, जय भारत।
हाथी को वोट देव।
हाथी को वोट देंगे।
हाँ।
मायावती जी को। बदलाव, बदलाव में कौन सा चेहरा?
बदलाव कोई भी चेहरा हो।
अच्छा, योगी के अलावा कोई भी,
कोई भी हो।
आप बताइए। किस मोदी तो प्रधानमंत्री है, प्रदेश में किसको ला रहे हैं?
मोदी। भाजपा।
योगी जी को।
योगी योगी।
आप बताओ भाई।
अखिलेश।
अखिलेश को। भैया वोट वोट देते हैं?
हाँ। हाँ।
हाँ?
हाँ।
के जितईबा अब की बार योगी के फिर से कि फिर अखिलेश मायावती के हुआ और के?
अखिलेश के।
अखिलेश के?
हाँ।
अच्छा, आप बताओ भाई साहब।
माननीय श्री अखिलेश कुमार यादव को जिताया जाएगा।
akhilesh yadav को। बताइए अब की बार 2022 में किसको मुख्यमंत्री बनाने का इरादा है?
2022 में MIM भी शामिल होगी, तब जाके मुख्यमंत्री akhilesh yadav बनेंगे।
अच्छा जी, अगर गठबंधन करेगी MIM अखिलेश की, तभी बनेगी,
तब जाके बनेगी तभी बनेगी, नहीं तो अखिलेश भी जाएंगे भी।
अखिलेश चले जाएंगे अगर ये गठबंधन
अगर नहीं बनेगा, नहीं करेंगे तो चले जाएंगे।
जी आपका नाम?
मोहम्मद दानिश।
बताइए भैया 2022 में किसको मुख्यमंत्री बनाएंगे?
बीजेपी।
बीजेपी। आप बताओ।
योगी सरकार भैया।
योगी सरकार।
हाँ
जी आप बताओ भैया।
हम बता रहे हैं, हम बनाएंगे जिसमें ओम प्रकाश रहेंगे, जिस पार्टी में उसी को बनाएंगे।
ओम प्रकाश राजभर जी, नाम बता दीजिए।
ओम प्रकाश गोरखनाथ राजभर।
अच्छा, आप राजभर हैं तो राजभर जी जिसमें रहेंगे उसी में जाएंगे।
जी।
आप बताइए।
जी हमारी भी राय वही है, सन 2022 में तो सपा सरकार आनी जरूरी है।
जी सपा सरकार।
जी जी सर।
अच्छा, आप बताइए चाचा।
योगी जी।
योगी जी।
यस।
योगी भाई योगी।
यहाँ भी वही बस योगी योगी
योगी जी। बताइए 2022 में किसको मुख्यमंत्री बनाने का इरादा है?
अरे हम भैया अखिलेश ही दे थे।
अखिलेश को।
हाँ।
आप भाई साहब?
योगी को।
आप?
योगी।
आए?
अखिलेश।
अच्छा बताइए 2022 में किसको मुख्यमंत्री
बोले तो
बोल दीजिए ना एक बार फिर से।
योगी को।
योगी को। चाची?
अरे भैया मना बोलो पाई।
हैं? बोले एक के जवाब देबो भाई, बताओ आपकी मुख्यमंत्री के के बनेबो? फिर से योगी जी के कि अखिलेश मायावती?
मन कहीं करे देव, हम कैसे कहीं मोगी देव जोगी के ना देव भैया।
अच्छा अच्छा।
हाँ, अब कैसे हम कहीं कोने देव ओन्हे ना देव, माने ई कौन बात?
वोटवा तो एक जनिक दैया थे।
वोटवा एक जन माने हमारा मना में बात अपन मना में ले रहा। अब ये हम कह दे कि मोगी देव जोगी के ना देव।
2022 में आप किसको मुख्यमंत्री बनाने का?
akhilesh yadav को बनाऊंगा मुख्यमंत्री भाई।
akhilesh yadav योगी जी के कामकाज से
जी। एकदम नहीं संतुष्ट है उनसे।
बताइए 2022 में किसको मुख्यमंत्री देखने का इरादा है आपकी बार प्रदेश में?
सपा सरकार होगी।
सपा सरकार।
ऐसा क्यों?
क्यों?
बताइए चाचा जी, उत्तर प्रदेश में आपके किसको मुख्यमंत्री बना रहे हैं 2022 में?
सपा को।
सपा को। दादा आप?
सरकार कोई हो भैया, यह जनता को संभाल ले और जनता संभालने के बाद पूरा देश संभाल ले।
हाँ, पूरा देश संभाल ले।
हाँ, वही नेता नेता है।
क्या लग रहा है योगी जी और मोदी जी संभाले हैं देश को?
हम कुछ नहीं कह पाएंगे।
हैं?
हम कुछ नहीं कह पाएंगे आपको।
कुछ नहीं कह पाएंगे?
नहीं, असल बात
कौन संभालेगा, कौन संभाल सकता है बताइए?
क्या लग रहा है आपको कौन संभालेगा, कौन सा नेता लग रहा है आपको जो देश और प्रदेश को संभाल ले?
तो ऐसा है ना, यहाँ के उत्तर प्रदेश में बिरादरी बात ज़्यादा होता है।
हाँ? जातिवाद जी, हाँ, ये बात सत्य है जी।
हमारी बात सुनिए, हमारी बात सुनिए, बिरादरी बात ज़्यादा होता है। और दूसरी बात कि नेता जो होते हैं ना, वो अपनी कुर्सी के लिए परेशान होते हैं, लेकिन जनता जब हो जाते हैं ना नेता, तो कुर्सी के लिए क्या करते हैं, अपना कुर्सी देखते हैं।
जी।
लेकिन जनता कोई होता है, गरीब जो होता है, वो उसको ज़बरदस्त जो होते हैं उसको दबाते हैं और उसकी सुनवाई कोई नहीं होती। भरसक इसकी सुनवाई कहीं नहीं होती, क्योंकि उसके पास पैसा होता है बड़े लोगों को दबा करके पैसे हर किसानों से, हर तरह तरह से। हाँ हाँ, देश प्रदेश चलाने वाला।
क्या लग रहा है, कौन लग रहा है आपको कि जो चला सके देश प्रदेश को बढ़िया से?
भाई हम नहीं कुछ बता पाएंगे कौन अच्छा नेता निकलेगा, कौन खराब निकलेगा।
क्यों, आपकी इतनी उम्र हो गई, कौन आपको लगा कि कौन चलाया देश प्रदेश को बढ़िया?
इस समय तभी ठीक ठाक थोड़ा थोड़ा हैं, अब आगे के लिए हैं।
अच्छा, पहले से ठीक है।
इसके पहले नेता जो थे सब अच्छे थे, वो भी ख़राब नहीं थे, अपनी जगह ठीक थे। ये जो उनका कहना हो, इनका कहना हो, मुख्यमंत्री जो थे पहले
akhilesh yadav,
akhilesh yadav भी ठीक थे।
वो भी ठीक थे।
हाँ, बहुत अच्छा काम किए थे, यह बात नहीं।
अच्छा, हाँ,
अखिलेश नेता जो है अच्छा काम किए थे, मुलायम से भी अच्छा किए थे।
मुलायम से भी अच्छा किए थे।
हाँ, अच्छा 8 गुना अच्छा किए थे।
अच्छा, लेकिन देखिए, और लोग कहते हैं, सरकार भी कहती है कि इस सरकार में, योगी जी के सरकार में अपराध गुंडागर्दी कम है, इसके पहले ज़्यादा थी।
हाँ हाँ, गुंडों को तो उसने ढील किया, ऐसी बात नहीं है।
सही बात है ये? योगी जी ने ढील किया गुंडों को।
हाँ, गुंडों को ढील किया, गुंडों को ढील किया, लेकिन मच्छर गुंडा नहीं हो जा रहे हैं।
मच्छर गुंडा मतलब छोटे गुंडा,
मच्छर गुंडा देश के जो गांव के होते हैं वो साले नहीं जा रहे भोसड़ी वाले।
गांव के गुंडा। हाँ हाँ हाँ, मच्छर।
मच्छर गुंडा जो होते हैं, नहीं मैं सही कर रहा हूँ, मच्छर गुंडा हमारे गांव में हैं, आपके गांव में हैं।
हाँ जी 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 जी।
मच्छर गुंडा जो होते हैं ना, उनकी सुनवाई भी नहीं होती।
तो आप सरकार से शिकायत कीजिए कि मच्छर गुंडों का भी कुछ हो, हमारे चैनल के माध्यम से कीजिए, आप सरकार से बताइए, शिकायत कीजिए कि भैया इनका
शिकायत कैसे करें यार, कोई कर दे सुनवाई हैं। मच्छर गुंडा ये होते हैं कि वो दबंगाई करते हैं, ज़बरदस्ती करते हैं। इनकी सुनवाई करने के लिए और लोग जाते हैं तो बड़े बड़े जो अधिकारी होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, लेखपाल से लेकर DM SDM तक, SP तक सब रुक जाते हैं। बड़ों को सुनते हैं, छोटों को सुनते नहीं। ऐसी ऐसी शिकायत होती है, ऐसी ऐसी बीत चुकी देख रहा हूँ ना।
मच्छर गुंडे अभी हैं।
मच्छर गुंडे हैं, यह कहिए हमारे पास मच्छर गुंडे हैं। हाँ,
अभी देखिए हम मौजूद थे शेरजहांपुर में, यहाँ पे लोगों से चुनावी पर चर्चा की और लोगों से ये जानने समझने की कोशिश की कि आखिर लोग 2022 में बदलाव चाहते हैं या फिर से योगी जी। जी आपको हमारा वीडियो देखकर समझ में आ गया होगा कि आखिर यहाँ की जनता क्या चाहती है। दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।